Cook with fara को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल के आइकन को ज़रूर दबाइए, तभी मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। It's totally free. अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ कटहल की ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाने की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। वैसे तो कटहल की सब्ज़ी आप कई तरीके से बनाए होंगे, एक बार आप इस तरीके से बनाकर देखिए, ये आपको ज़रूर पसंद आएगी। आज मैं इस सब्ज़ी को घर में अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स से बनाऊंगी, जिससे आपको बनाने में बहुत ही आसानी हो। तो आइए देख लेते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए हैं और इसे हमें कैसे बनाना है। कटहल की सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ मैंने ½ kg कटहल लिया है। इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और इसे मैंने इस तरह कट कर लिया है। आप इसे छोटे टुकड़ों या फिर बड़े टुकड़ों में कट कर लीजिएगा। 1 टीस्पून नमक लेंगे और ½ टीस्पून हल्दी पाउडर लेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम कटहल को बॉईल कर लेते हैं। एक प्रेशर कुकर लेंगे और उसमें हम तकरीबन 1 कप के करीब पानी ऐड कर देंगे और इसमें कटहल को ड्रॉप कर देंगे। इसी तरह इसमें हमें सभी कटहल को ड्रॉप कर देना है और इसमें नमक और हल्दी पाउडर ऐड कर देना है। हल्दी पाउडर डालने से इसका कलर बहुत अच्छा आता है, तो आप इसे ज़रूर से ऐड करिएगा और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लीजिएगा। अब इसे हमें बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है, जिससे कि हल्दी और नमक सभी कटहल में बहुत अच्छे से मिल जाए। तो मैं इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। इसे मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया। अब इस पर अब लिड लगाकर हाई फ्लेम पर एक प्रेशर, उसके बाद गैस की फ्लेम को लो करके 5 से 6 मिनट तक cook करेंगे, जिससे कि कटहल हमारा सॉफ्ट हो जाए। और इसके प्रेशर को हमें ऑटोमेटिकली रिलीज़ होने देना है, खुद से रिलीज़ नहीं करना है। तो चलिए अब इसे अब हम cook कर लेते हैं और बाकी के इंग्रेडिएंट्स हम आपको दिखा देते हैं। बाकी के इंग्रेडिएंट्स में यहाँ मैंने कुछ पाउडर्ड स्पाइसेस लिए हैं, जिसमें 1 टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर लेंगे, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लेंगे, इससे बहुत अच्छा कलर आता है। ½ टीस्पून हल्दी पाउडर लेंगे, 1 टीस्पून धनिया पाउडर लेंगे और ½ टीस्पून ज़ीरो का पाउडर लेंगे, 1/4 टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर लेंगे, 1 टीस्पून garam masala पाउडर लेंगे और 1 टीस्पून नमक लेंगे। वैसे तो नमक मिर्च की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा। और 1 टीस्पून अदरक और 1 टीस्पून लहसुन का पेस्ट लेंगे और कुछ साबुत मसाले लेंगे, जिसमें 1 तेज़पत्ता लेंगे, ½ टीस्पून जीरा लेंगे, 1 दालचीनी का टुकड़ा लेंगे, 1 हरी इलायची लेंगे, 2 लौंग लेंगे, 2 टीस्पून धनिया पत्ता है जिसे मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है, 2 हरी मिर्च है जिसे मैंने बीच से स्लेट कर लिया है।
2 स्मॉल साइज़ का टमाटर था जिसका मैंने पेस्ट तैयार कर लिया है। 2 स्मॉल साइज़ की अनियन और 2 हरी मिर्च का मैंने फाइन पेस्ट तैयार कर लिया है। आप हरी मिर्च को अलग भी पीस सकते हैं और प्याज को, बट मैंने इसमें दोनों को पीस लिया है। तो जैसा आपको कन्वीनियंट लगे आप वैसा कर लीजिएगा। और 100 ml के करीब मस्टर्ड ऑयल लेंगे। मस्टर्ड ऑयल में सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है। वैसे आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले लीजिएगा। तो चलिए हम कटहल को देख लेते हैं जो बॉयल करने के लिए रखा था। हाई फ्लेम पर एक प्रेशर और गैस की फ्लेम को लो करके इसे मैंने 5 से 6 मिनट तक cook कर लिया था। ये देखिए कटहल हमारा बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। इसी कंसिस्टेंसी में हमें कटहल को सॉफ्ट करना था, तो बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं और जो इसमें एक्स्ट्रा पानी है उसे हम निकाल देंगे। इसे अब हमें फ्राई कर लेना है। तो एक पैन में हम 2 टेबल स्पून के करीब ऑयल ऐड कर देंगे। ऑयल को हमें मीडियम हॉट कर लेना है। ऑयल हमारा प्रॉपरली गर्म हो चुका है। अब इसमें हम बॉयल किए हुए कटहल को ऐड कर देंगे। आप कटहल में जो एक्स्ट्रा पानी था उसे ज़रूर से निकाल लीजिएगा। और एक एक करके हम ऑयल में कटहल को ड्रॉप करते जाएंगे। और गैस की फ्लेम को हाई टू मीडियम करके हमें कटहल को बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है। कटहल को हमें जब तक फ्राई करना है जब तक कि इसमें गोल्डन पिंक कलर ना आ जाए। तो अब हम एक एक करके कटहल की साइड को 2 से 3 मिनट के बाद चेंज कर देंगे। आप देखते होंगे एक साइड से कटहल में कलर आना स्टार्ट हो चुका है। कटहल में बहुत अच्छा सा कलर आ गया है। कटहल हमारा बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसे मैंने गैस की फ्लेम को हाई टू मीडियम करके तकरीबन 5 से 6 मिनट तक बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं और सेम प्रोसेस से हम सभी कटहल को इसी तरह फ्राई कर लेंगे। तो चलिए अब हम कटहल की ग्रेवी बना लेते हैं। तो एक पैन में मैंने तकरीबन 5 टेबल स्पून के करीब ऑयल ऐड कर दिया है। ऑयल को हमें मीडियम हॉट कर लेना है। ऑयल हमारा बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम सभी साबुत मसालों को ऐड कर देंगे और मसालों को गैस की फ्लेम को लो करके बस हम कुछ सेकंड के लिए क्रैकल करेंगे, जिससे कि मसालों का फ्लेवर तेल में रिलीज़ हो जाए। तो अब इसमें हमें प्याज और हरी मिर्च का जो मैंने पेस्ट तैयार किया था उसे ऐड कर देना है और इसे हमें बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है।
जिससे कि मसालों में जो ड्राई स्मेल होती है वो ख़त्म हो जाए। अब इसी के साथ इसमें हमें अदरक और लहसुन के पेस्ट को भी ऐड कर देना है और सभी को हमें बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है, जिससे कि अदरक लहसुन में और जो प्याज में एक कच्चापन होता है वो दूर हो जाए। तो गैस की फ्लेम को हाई टू मीडियम करके मसालों को हमें बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है। गैस की फ्लेम को हाई टू मीडियम करके मसालों को मैंने तकरीबन 5 से 6 मिनट तक बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं मसालों का कलर चेंज हो चुका है, तेल भी हमारा सेपरेट हो चुका है मसालों से और मसाला हमारा बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो मसालों को आप चलाते रहिएगा, नहीं तो मसाला नीचे से तली में चिपक जाता है तो ग्रेवी का टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो अब इसमें हमें टमाटर के पेस्ट को ऐड कर देना है और मसालों के साथ इसे हमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इसी के साथ इसमें हमें नमक और garam masala पाउडर ऐड कर देना है और साथ में सभी पाउडर्ड स्पाइसेस को ऐड कर देंगे। सभी को हमें बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है, जिससे कि मसालों में जो एक कच्चापन होता है वो दूर हो जाए। तो गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो करके आप सभी मसालों को बहुत अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा। तो गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो करके मसालों को मैंने तकरीबन 5 से 6 मिनट तक बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं मसाला हमारा बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है, तेल भी मसालों से सेपरेट हो गया है। तो अब इसमें हमें फ्राई किए हुए कटहल को ऐड कर देना है और मसालों में हमें कटहल को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। मसालों में मैंने कटहल को बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो अब इसमें हमें पानी ऐड कर देना है। इसमें हमें ग्रेवी लगानी है, तो मैं इसमें 100 ml के करीब पानी ऐड कर रही हूँ, तकरीबन 1 कप के करीब। तो आपको जिस हिसाब से ग्रेवी रखनी हो पानी आप उसी हिसाब से ऐड कर लीजिएगा। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी रखनी है तो पानी ज़्यादा कर दीजिएगा, अगर आपको कम ग्रेवी रखनी है तो पानी की क्वांटिटी आप कम भी कर सकती हैं। तो आपको जिस कंसिस्टेंसी में ग्रेवी रखनी है उस हिसाब से पानी ऐड कर दीजिएगा। तो हमें इसी कंसिस्टेंसी में ग्रेवी रखनी है, तो मैं इसमें तकरीबन 100 ml और 2 टेबल स्पून के करीब पानी ऐड कर रही हूँ। तो अब इसमें हमें हरी मिर्च को ऐड कर देना जो हमने स्लेट में कट करी थी, और बहुत अच्छे से मिक्स करके इसे इस पर हमें लिड लगाकर तकरीबन 10 से 15 मिनट तक मसालों के साथ हमें कटहल को cook कर लेना है, गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो करके।
10 से 15 मिनट तक गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो करके कटहल को मैंने बहुत अच्छे से cook कर लिया है। आप देख सकते हैं तेल हमारा सेपरेट हो चुका है मसालों से, तेल हमारा सरफेस पर आ चुका है और कटहल भी हमारा बहुत अच्छे से cook हो चुका है। आप किसी फोर्क से चेक कर लीजिएगा, अगर कटहल आपका cook नहीं हुआ है तो आप इसे कुछ देर के लिए और cook कर लीजिएगा। तो अब इसमें हम लास्ट में धनिया पत्ता ऐड कर देंगे और इसमें बहुत अच्छा सा मिक्स दे देंगे। ये देखिए, इसी तरह हमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो कटहल की सब्ज़ी हमारी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो चलिए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। आप देख सकते हैं ग्रेवी हमारी कितनी अच्छी बनकर तैयार हुई है। तो चलिए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, कटहल की सब्ज़ी हमारी देखने में जितनी टेम्पटिंग लग रही है, खाने में उतनी ही डिलीशियस और tasty बनकर तैयार हुई है। आपने कटहल की सब्ज़ी बहुत तरीक़ों से बनाए होगा, एक बार आप इस तरीके से बनाकर देखिए, ये आपको और आपके फैमिली मेम्बर्स को बहुत पसंद आएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे ज़रूर से बनाकर ट्राई करें। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर से कर लीजिएगा, फैमिली फ्रेंड में शेयर भी कर लीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो वन टाइम सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you.